हलो फ्रेंड्स वेल्किम टू दो यूपीसी करिकुलिम चैनल आज हम डिसक्स करने वाले हैं इम्पॉर्टिन्ट रिवर्स के बारे में इसमें आपको कुश्चिन्स देखने को मिलेंगे वन लाइनर के फॉर्म में तो हम सिर्फ और सिर्फ कुश्चिन्स देखेंगे जैसे कि विच रिवर इस दी लाइफ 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 गोवा इस तरीके से हम कुश्चिन्स को डिसकस करेंगे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़ादा helpful होने वाली है तो प्लीज वीडियो को end तक देखेगा तो चलिए start करते हैं और देखते हैं अपने important questions को next is which river joins Ganga from south side जो हमारी Ganga river है उसको south direction से कौन सी river जोईन करती है तो उस river का नाम है Son river which is the national river of India इंडिया की national river कौन सी है तो उसको नाम है Ganga which river flows from India to Pakistan वो कौन सी river है जो की इंडिया से पाकिस्तान तक फ्लो करती है right answer is Satlaj घागरा and Son are the tributaries of जो घागरा river है और Son river है वो किस river की tributaries है right answer होगा Ganga river की tributaries है which river is called Sorrow of Bengal वो कौन सी river है जिसे Sorrow of Bengal के नाम से जाना जाता है तो उस river का नाम है Damodar river the origin of Betwa river is from जो Betwa river है उसका origin कहां से हुआ है तो वो हुआ है विंध्या range से the origin of कावेरी river is from the ब्रह्मगिरी hills origin of नर्मदा river is from अमर केंटक hills and the origin of सतलज river is from बांट कैलास तो यह जो रिवर हैं Betwa, कावेरी, नर्मदा, सतलज यह अलग-अलग range से निकली हैं तो बेतवा है विंधा range से कावेरी, ब्रह्मगिरी hills नर्मदा, अमर केंटक और सतलज है माउंट कैलाश आगे बात कर लेते हैं तो origin of तापती river आपको बताना है तो वो बेतुल district of MP से निकलती है which river is called sorrow of बिहार sorrow of बिहार के नाम से किस river को जानते हैं तो वो river है को सी which is the largest west flowing river largest west flowing river कौन सी है नाम है नर्मदा which is the longest river of इंडिया हमारी इंडिया की longest river कौन सी है तो वो है गंगडा रिवर ब्रह्मपुत्र रिवर enters इंडिया थूँ जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वो इंडिया में कहां से इंटर करती है नाम है अर्रांचिल प्रदेश ब्रह्मपुत्र रिवर इस नोन आज इन टिबबद और इन बांगला देश अगर हम ब्रह्मपुत्र रिवर की टिबबद में बात करें तो वहाँ पे सैंग्पो कहा जाता है और बांगला देश में उसे जमना के नाम से जाना जाता है next one is kolkata is situated on the bank of जो kolkata है वो किस river की bank पे located है तो वो हुगली river पे located है banaras is situated on the banks of गंगा river गुहाटी is situated on the banks of तो ये situated है ब्रमपत्र रिवर शीनगर is situated on the bank of इंडस river तो ये चारो points आपको याद रखने है कि कौन कौन सी bank पे situated है next question is नासिक is situated on the bank of विच रिवर तो उस रिवर का नाम है गोदावरी एहमदाबाद is situated on the bank of साबरमती रिवर उजेल is situated on the bank of विच रिवर तो रिवर नेम इस सिपरा रिवर ताजमेल is situated on the bank of विच रिवर तो रिवर नेम इस यमणा जॉक फोल्स of करनाटका is located on विच रिवर राइट आंसर इस रिवस्टी विच इस कॉल दी ग्रेंट कैनियों अफ इंडिया तो ग्रेंट कैनियों अफ इंडिया कहा जाता है ग्रेट कैनियों अफ गंडि कोट सिवाश मुद्र is an island formed by जो सिवाश मुद्र है वो किस island के दोरा फॉर्म किया जाता है तो उस रिवर का नाम है कावेरी लाजिस एस्टरी ओफ इंडिया is at the mouth of river जो लाजिस एस्टरी बनती है mouth of river की वो कहां पे है तो नाम है हुगली रिवर भाकर नंगल डाम is built on which river नेम इस सतलज रिवर जो भाकर नंगल डाम है वो सतलज रिवर पे built है वालयार डाम is situated in which of the district of Kerala तो जो वालयार डाम है वो पलकर district में located है राना प्रताप सिंग सागर डाम is built on which river तो ये डाम situated है चंबल डीवर पे विश रिवर इस नोन आज वृद्ध गंगा वृद्ध गंगा के नाम से किस रिवर को जाना जाता है तो रिवर के नाम है गोदावरी विश रिवर इस नोन आज दक्षिन गंगा तो रिवर के नाम है गोदावरी विश रीवर इस आ रेड फेड रीवर रेड फेड रीवर के नाम से किसे जाना जाता है तो वो है पेरियर रीवर केरला में है दी मैंगलोर एस सिचुईटर ओन दी बांक आफ विश रीवर तो यह सिचुईटर है निट्रावटी पे which is the tallest waterfall of India with height of 1493 feet तो जो कुंचिकल falls है करनाटका में सबसे tallest waterfall है इंडिया का which river basin is shared by more than 10 states of India तो जो गंगा है उसका river basin share करता है अप्रोक्स 10 states of India के द्वारा largest ashory in India is at mouth of which river largest ashory बनती है हुबली river पे which canal is located in West Bengal तो एडन कैनल लोकेटेड है West Bengal में river on which reservoir for इंदरा गांधी कैनल has been built तो ये reservoir बना है सतलज river पे भागलिया डाम is situated on which river तो ये चेनाब river पे लोकेटेड है जो की जम्मू एंड कश्मीर में है तो यहां पे हमने अपने सारे river से related सारे important questions को देख लिया है so thank you so much guys for watching my video मलते हैं आप लोगों से next video में ऐसी वीडियो को देखने के लिए आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं please like comment and share with your friends